सेजय धाकरे जे, लोगसबा के सयोजक दिनेश कठियार जे, जिलाप्रवारी महिस्यों महिस दुबे जे, दिवेंद्र देव गुपता जी, नरेंद्र सिंग यादो जे, और भारी संख्या में इस रामिला मैदान में उपस्तित कायम गंज और फरुकाबाद संस्तिय चेतर से जुड़े वे सभी मेरे पस्तित बैन और भाईयों, मा गंगा की किर्पा से ओत प्रोद, आप सभी फरुकाबाद वास्यों को, इस पावन धरा को नमन करते वे, आप सभी का मैं अविनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, बेन और भाईयों, 2022 में भी मैं यहीं पर आया था, और तब मैंने कहा था ना आपको, कि अयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर भी बनेगा, और बड़े-बड़े माफिया और अपराधियों का राम नाम सत्य है भी होगा, और राम नाम सत्य है कि गोँज की आवाज इतनी तिब्र है, कि अब अच्छे अच्छे लोगों को भी, जिन लोगों को जब आउसर मिला था, तो गरीबों के हकों पर तो टकैती डाली ही, दिब्यांग जनों को भी उन्होंने नहीं छोड़ा और उनको अब जेहाद की बात आने लग गई है, बैन और भाईयों, भारत की धर्ती राम और कृष्णी की धर्ती है, भारत की धर्ती जेहाद की धर्ती नहीं है, और इसलिए आद मैं आपसे आवान करने के लिए आया हूँ आपका आवान करने के लिए आया हूँ पुरे देश के अंदर जो इस समय लहर है मैं अभी मद्यप्रदेश से महाकाल की धरती से आ रहा हूँ पुरे देश के अंदर नो राज्यों में प्रचार के लिए भी तक गया और पुरे देश के अंदर आज जो लहर है जो स्वर है वह दोई प्रकार की गूज रही है एक पुरे देश के अंदर हर जवान पर है कि फिर एक बार मोदी सरकार फिर एक बार फिर एक बार मोधी सरकार और दूसरा है जो राम को लाए है हम उनको लाएंगे बैन और भाईयों आपने बदलते वे भारत को देखा है एक ऐसा भारत 2014 के पहले का और 2014 के बाद का भारत 2014 का पहले का भारत दुनिया के अंदर विश्वास को चुका था अराजगता का सिकार था आतंगबाद और नकसलबाद से गरसित था युवाप लाएंग करता था अन्यदाता किसान आत्म हत्या करता था ब्रस्ता चार इस कदर था की विकास की कोई भी योजना आगे नहीं बढ़ पाती थी गरीबों को कोई भी सासन की योजना का कोई भी सासन की योजना नहीं प्राप्त हो पाती थी बैन और भाईयों ये जितनी भी ये जितनी भी प्रकार की अराजकता थी ये वे लोग करते थे जिन लोगों को भारत के लोग तंद्र पर विश्वास नहीं था जिन लोगों को देश के लोग तंद्र पर विश्वास था वे मजबूती के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के सकारेक्रम के साथ जुड़ करके भारत को मजबूत बनाने के लिए आगे बढ़ते थे लेकिन जिन को भारत की अग प्रगती अच्छी नहीं लगती थी का प्रियास करते थे लेकिन 2014 के भारत को आपने देखा होगा 2014 के भारत को आपने उसी शुरूप में देखा होगा कि 2014 के भात का भारत आज नया भारत है दुनिया के अंदर जिसका सम्मान है 2014 के इस भारत में आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से नए भारत में हमें एक नए रूप में भारत को देख रहे हैं यह नए रूप हमारे सामने है जिस नए भारत में आप देख सकते हैं दुनिया के अंदर सम्मान बढ़ा है देश की सीमाई सुरक्षित हुई है आतंगबाद और नकसलबाद का खात्मा हुआ है तो बैन और भाईयो अब वह इस्तिती नहीं कि कहीं भी स्पोर्ट होगा और सरकार कहें कॉंग्रेस ने तृत्व की सरकार जब सपा बस्पा के लोग सबंधन करते थे तब कॉंग्रेस की सरकार कहती थी कि साभी तो सीमाई पार से आतंगबाद है और आज कहीं जोर से पताका भी फढ़ जाए ना तो बैन और भाईयो तब पाकिस्तान सबसे पहले सफाई देता है और सफाई दे करके कहता है कि मेरा इसमें हाथ नहीं है और वहाँ अब सफाई दे करके पहले से ही देखता है कि नया भारत कैसा भारत है वो नय भारत की ताकत को जानता है कि नया भारत छेड़ता नहीं है लेकिन अगर कोई छेड़ता है तो उसको छोड़ता भी नहीं है ये वही भारत है जैसा भारत मैं पहले आतंग बादियों को देखकर के सरकारे कहती थी कि ये तो सीमा पारसे हैं आज सीमा पारसे उसका आका भी सफाई देने के लिए मजबूर होता है बहनोर भायों ये नए भारत में आज बिकास के कारियों को आप देख रहे होंगे 2022 में मैं आया था मैंने कहा था ना गंगा मैया पे बनने वाला पुल बहुत सीगर तयार होने के लिए प्रारंब होगा आज कारे प्रारंब हो चुका है तब मैंने कहा था कि फरुकाबाद में जो नारा पहले लगता था कि फर का बाद भी एकस्प्रेस के साथ जुड़ेगा हम एकस्प्रेस ळेस्वे के साथ जोडने की कारवाई भी हम लोगों ने आगे बढ़ा दी है मैं और भाईयों आज हाइवेः बन रहे हैं एक्सक्प्रेस वेः बन रहे हैं वन 501 मेडिकल कॉलेज का सपना साकार हो रहा है IIT, IIM, TIPLEIT, NIT, World Class University हर घरनल की योजना के साथ साथ विकास की योजनाओं को भी एक लंबी फेरस और गरीब कल्यानकरी योजनाओं का भी देश के अंदर 80 करोड लोग रासन की सुविदा का फ्री मेला प्रप्त कर रहे है याद करिए 80 करोड लोग भारत में रासन प्रप्त कर रहे है और पाकिस्तान में 23 से 24 करोड लोग भूकों मर रहे है आप अनमान करिए जो लोग जहाद की बात कर रहे है इनको सरमानी चाहिए कि इनके आकाओं ने पहले देश का बटवारा किया था और आज जिहाद की बात करके देश के लोग तंद्र को यो लोग कलंकित करना चाहते हैं इनको बताया जाना चाहिए कि जिहाद में अगर इतना ही प्यार है तो भूकों मरने के लिए इस भिकमंगे पाकिस्तान के पास जाईए जो आज दो जून रोटी के लिए तड़प रहा है भैन और भाईयो देश के अंदर साट करोर लोगों को पांच लाग रुपे की स्वास्त बीमा का कवर मिलना है और अगर कोई गरीब बिमार होता हमारा बिदायक सांसर कोई पदादी कारी पूर बिदायक या कोई कारे करता है पीडि स्वयम भी मुझे पत्र लिखता है कि हम बिमार हैं पैसा नहीं खर्च कर पा रहे हैं पैसा नहीं है, आए उसमान कार्ड भी नहीं बन पाया है, तो बैन और भाईयों, उस ब्यक्ति के ले हम वहीर से जंदन एकांट में जो मोदी जी ने जंदन एकांट खोला है, उसी में लखनों से सीधा पैसा बेशते हैं, कहते हैं, अपना उपकेशार कराईये, आराम से उप कार देगे बैन और भाईयों प्रधान मंत्री मोदी जिने 50 करोड़ लोगों के जंदन एकांट खोल दिये देश के अंदर 12 करोड़ नदाता किसानों को किसान सम्मानिदी का लाप प्राप्त को रहा है 12 करोड़ गरीब गरों में सोचाले बन गए 10 करोड़ मातां को उज्वला योजना का कनेक्सन मिल गया है और बैन और भाईयों यही नहीं चार करोड़ लोगों को मकान और मोदी जिने का है बाकी जो लोग बचेंगे उनको भी हम आवास की सुवधा का लाप अगले पांच वर्स में दे देंगे ये बिकास की जो योजनाय चल लगी है गरीब कल्या सुरक्सा और सम्मान का जो बेतर माहूल बना है बैन और भाईयों इन सब को जोड़ते वे एक तरफ मोदी जी के नित्रत्व की भारती जनता पार्टी का गड़बंदन है और दूसरी तरफ SC, ST और OBC के आरक संप्रा सेध लगाने वाली कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी और बोजन समाजवादी पार्टी आ हैं बैन और भाईयों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या योध्या में राम मंदिर का निर्माड एक कॉंग्रेस सपा बसपा के लोग करा पाते क्या राम मंदिर का निर्माड होने पे आप खुछ हैं क्या कितने लोग योध्या गये हैं अरे ये तो पुराई कायम गंज गया है बाकी जो लोग बज जाएंगे मैं यहां के विदायकों से और मुकेस राजपूत से भी कहूंगा कि लोग सवाचुनाओं के बाद बाकी लोगों को योद्या का दर्शन करा के लेकि आ जाएं आज आपको योद्या नहीं है योद्या दिखती होगी त्रेता युग फिर से स्मन हो आता है बैन और वाईयों ये मोदी जी के मार्ग दर्शन और नेत्रित्व में हुआ ये कांग्रेस और सपा के लोग तो कहते थे क्या कहते थे कहते थे कि राम तो यहीं नहीं परिंदा भी पर नहीं मार सकता और आज लाखों लोग अयुद्या में दर्शन कर रहे हैं देखना आपने पर ले ना ये है नया भारत बैन और वाईयों आज आपकी आस्ता का भी सम्मान है कर्फ्यू मुक्त और दंगा मुक्त वाता बरने बेटी और ब्यापारी को भी सुरक्सा है और इस नय भारत में एक तरफ गाह, गरीब, किसान, नौजमान, मैलाएं सब के सम्मान और उनके संग्रक्षन के लिए मोदी जी के नित्रत्व में कारे हो रहा है और दूसरी तरफ कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का इंडी गड़बंदन है जो आपके हकों पर डखेती डालने की योजना बना रहा है बैन और वाईयो जब सबा और कांग्रेस के नित्रत्व की यूपिये सरकार थी, तब इन लोगों ने इस परकार की साजी सरची थी तब इन लोगों ने प्रियास किया था जस्टिस रंगनात मिस्टरा कमेटी की रिपोर्ट बन लेकर के लोग आये थे रिपोर्ट के अनसार पिछडी जाती के लोगों को मिलने वाले आरक्षण में से छे प्रिस्ट काटने की साजी सो रही थी सच्चर कमेटी की रिपोर्ट लाकर के अनसुची जाती को मिलने वाले आरक्षन पर इन लोगों ने सेंद लगाने का प्रियास किया था बाबा साब भीमरा अंबेट करने का था देश के अंदर धर्म के आदार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए ये सपा और कॉंग्रेस के लोग दार मिकादार पर बटवारा करने का प्रियास कर रहे हैं ये भारत का अस्लामी करन करने की साजिस है और उसी साजिस के तहाद ये लोग यहाँ पर वोट जहाद की बात करते हैं बैन और भाईयों वोट में जहाद नहीं होता दुनिया के सबसे बड़े लोगतंद्र की मजबूती के लिए हमें वोट करना होता है जिससे हमारा लोगतंद्र और हमारा अधिकार सुरक्सित रहे और हम उसी अधिकार के लिए आपके पास आएं आपसे कहने के लिए यह अधिकार आपका है और आपको अपने अधिकार का सत्प्योग करके विकास के लिए सुरक्सा के लिए सम्मान के लिए और लोक आस्ता को आगे बढ़ाने के लिए एक ऐसी सरकार चुननी चाहिए जो सरकार न केवल आपकी आने वाली पीड़ी के भुश्य को भी उज्वल कर सके और वाकार्या दीजी के नित्रत्व में हो रहा है आत्म निर्वरों विक्सित भारत की परिकल्पना को साकार करने के लिए आत्म निर्वर भारत का मतब हर नौजवान आत्म निर्वरोंगा हर मैल आत्म निर्वरोंगी हर किसान आत्म निर्वरोंगा हर व्यापारी आत्म निर्वरोंगा हर स सबीर तपके काथ में निर्बर होने का मतब विक्सित भारत हर नौज़मान के हाथ को कार हर मैला का स्वावलंबन हर ब्यापारी के ब्यापार को दैस्विक मनीता मिलना हर सरमिक के कार्य को सम्मान मिलना हर क्यन्न दाता किसान को अविनंदन होना यह एक विक्सित भारत की संकल्प ना है और उसी संकल्प के लिए आज भारती जन्ता पार्टी आपके पास आई है बैन और भाईयों चुनाओ यहाँ पे तीसरे चरण में आपको मद्दान करना है और भारती जन्ता पार्टी ने ऐसी मुकेश राजपूर जैसा साज और सरल ब्रिख्ति को आपके बीच चुनाओ पर किले उतवरा है अपना प्रत्यासी बना करके उतारा है भारती जन्ता पार्टी अपना दल राजबर पार्टी निसात पार्टी और रास्तिय लोग दल का समर्थन इनी प्राप्त है और इसलिए मुकेश राजपुत को भारती जन्ता पार्टी ने एक बार फिर से अपना प्रत्यासी बना कर क्यों आपके बीच बेजा है आपसे मैं पील करूँगा आप आस्री बात देंगे न मुकेस राजपुत को सभी लोग देंगे लेकिन बेहनों और बाजयों के ओल यहीं तक काम नहीं चलने वाला है यहीं पे काम नहीं चलने वाला है देखो एक काम आप करिए घर घर जाएंगे मोदी जी का संदेशा लेकर के और मेरा संदेशा लेकर के घर घर जा पाएंगे अगले दो दिन परचार के लिए आपको मिलेंगे परचार कारे कल्प सायंकाल बंदो जाएगा लेकिन दो दिन घर घर जाएंगे जाएं और घर गर लोगों को बताना कि मोदी जी और योगी जी ने कहा है भारत को विक्सित भारत बनाने के लिए मोदी जी को तीसरा कारेकाल आउस्यक है और मोदी जी को तीसरा कारेकाल देने के लिए फरुकाबाद से मुकेश राजपुत आउस्यक है सेमत है न सेमत है न घर घर जाएंगे लेकिन बेनों और भायों ये काम तब तक पुरा नहीं होगा जब तक सात मई को पहला काम क्या होना है पहला मद्दान का पहला पहला मद्दान और फिर पहला मद्दान क्या बोले बेरे साथ बेलेंगे पहले मतदान और फिर जनपान सबसे पहला काम क्या होना है दस बजे तक आपके गाव आपके बूथ का पचास फीस्टी मतदान हो जाए करेंगे सभी लोग करेंगे दोनों आप तरह करके बोलो जहां तक मेरी आवाज जा रही है देखो जो लोग हाथ में उठा रहे हैं मैं समझ जाओंगा क्यों जिहाद का समर्थन कर रहे है दोनों हाथ प्रा करके मेरे साथ बोलेंगे जहां तक आवाज जा रही है सभी लोग सहमत है ना कमल जुनाचिन पर जिता करके बेजेंगे तो बेन और वाईों बिकास और सुरक्सा की जम्यदारी हमारी मुकेस लाथ पुत को भारी बहुमत से विजही बनाईए और मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की जैस्री राम तो सीम योगी आदेतनात को आप सुन रहेते हैं फरुखाबाद पहुंचे हुए सीम योगी आदेतनात जहां पार प्रत्याश्य मुकेश लाजपूत के लिए जुनाप प्रच्छा